आप देख रहे हैं NMT News और आपको रखे सबसे आगे।
ऋतिक रोशन और दीपिका पादुकोण को एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए फैंस बेकरार हो रहे हैं। इसी के चलते इस जोड़ी की फिल्म फाइटर की जमकर एडवांस बुकिंग भी हो रही है। ऋतिक रोशन, दीपिका पादुकोण और अनिल कपूर स्टारर फाइटर का हर कोई बेसब्री से इंतजार कर रहा है। ये फिल्म रिलीज से बस एक दिन दूर है और इसे लेकर फैंस में काफी एक्साइटमेंट है। उम्मीद की जा रही है कि फिल्म 2024 में जोरदार शुरुआत करेगी, ठीक वैसे ही जैसे पिछले साल पठान ने की थी। इस फिल्म को भारत की पहली एरियल एक्शन फिल्म माना जा रहा है। फिल्म में पहली बार ऋतिक रोशन और दीपिका पादुकोण की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री नजर आएगी। इसी के साथ फिल्म की धुआंधार एडवांस बुकिंग भी हो रही है। चलिए जानते हैं फाइटर ने फर्स्ट डे के लिए अब तक कितने टिकट्स की सेल कर ली है और कितनी कमाई भी कर ली है। फाइटर ने एडवांस बुकिंग में कर ली कितनी कमाई। रिलीज से पहले ही फाइटर का क्रेज फैंस के सिर चढ़कर बोल रहा है। इस फिल्म के ट्रेलर और तमाम पोस्टर ने इसे लेकर बज़ काफी बढ़ा दिया है। ऐसे में फिल्म को फर्स्ट डे देखने के लिए भी लोगों में होड़ मची हुई है। इसी के साथ फाइटर की खूब एडवांस बुकिंग भी हो रही है। फिल्म के एडवांस बुकिंग कलेक्शन की बात करें तो सैकनिल्क की रिपोर्ट के मुताबिक फाइटर ने अब तक अपने शुरुआती दिन के लिए हिंदी 2D में छाछठ हजार पाँच सौ उनसठ टिकट बेचे हैं। हिंदी 3D के लिए फाइटर के अब तक सत्तासी हजार पाँच सौ उनहत्तर टिकटों की एडवांस बुकिंग हुई है। हिंदी I max three के लिए फाइटर के सात हजार चार सौ बत्तीस टिकटों की प्री सेल हुई है। हिंदी फोर डी इंटू थ्री के लिए फाइटर के दो हजार चार सौ तिहत्तर टिकट बिके हैं। इसी के साथ फाइटर के पहले दिन की एडवांस बुकिंग में देश भर में एक लाख तिरसठ हजार नौ सौ तैंतीस टिकट बिके हैं, जिसके बाद फिल्म ने रिलीज से पहले ही पाँच दशमलव एक सात करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। पहले दिन कितने करोड़ से ओपनिंग कर सकती हैं फाइटर? फाइटर के एडवांस बुकिंग कलेक्शन के आंकड़ों को देखते हुए इसके पहले 25 करोड़ रुपए कमाने की उम्मीद लगी है। गौर करने वाली बात यह है कि फिल्म गणतंत्र दिवस पर नहीं बल्कि एक दिन पहले रिलीज हो रही है, जो कि नॉन हॉलीडे है। सभी दिनों में 25-25 करोड़ रुपए की रेंज में पॉजिटिव चर्चा और आंकड़ों के साथ फाइटर को बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले चार दिनों के भीतर 100 करोड़ रुपए जुटाने की उम्मीद है। दरअसल फिलहाल फिल्म से यही उम्मीद की जा रही है कि बॉक्स ऑफिस पर इसकी अच्छी पकड़ हो और इसे एक अच्छी ओपनर माना जाए। सिद्धार्थ आनंद द्वारा निर्देशित फाइटर में करण सिंह ग्रोवर और अक्षय ओबेरॉय ने भी अहम रोल प्ले किया है।
आप देख रहे हैं NMT News और आपको रखे सबसे आगे।